हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में बात करने वाले हैं गाड़ी का इस्तेमारा लगाने से पहले फास्ट कराना होता है। फास्ट कैसे होता है, फास्ट का प्राइस क्या है, फास्ट के लिए अपॉइंटमेंट लेना होता है, कैसे लेना है, ये सारे चीज़ इस वीडियो में आप बताने वाला हूँ, इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू की जाए। इससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन आता है उसको दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपको कतर से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट आप तक पहुंचाई जाती है। सबसे पहले जान लेते हैं फाहस कराने के लिए आपको कितने रियाल देने होते हैं। तो यहाँ पर दो कैटेगरी है। अगर आपके गाड़ी का वजन तीन हज़ार से कम है तो आपको 150 रियाल लगेगा। अगर आपके गाड़ी का वज़न तीन हज़ार से ज़्यादा है तो आपको 160 रियाल देने होंगे फाहस कराने के लिए। दूसरे नंबर पर बात कर लेते हैं अपॉइंटमेंट के बारे में। तो कतर में तीन फहस सेंटर है जहां पर फहस कराने के लिए आपको अपॉइंटमेंट लेना ज़रूरी है, जिसमें से पहला मिसमीर, दूसरा वकरा, तीसरा अलवादी बनात। इन तीन जगह पर अगर आप अपने गाड़ी का फास्ट कराएंगे तो अपॉइंटमेंट लेना ज़रूरी होगा। केवल इन तीन फास्ट सेंटर पर आपको अपॉइंटमेंट लेना ज़रूरी है। इसके अलावा जितने भी कतर में फास्ट सेंटर है उस पर अपॉइंटमेंट लेना ज़रूरी नहीं है। चलिए जान लेते हैं अपॉइंटमेंट कैसे लेना है। उसके लिए आपके मोबाइल में woqod का मोबाइल एप्लीकेशन होना चाहिए। तो चलिए हम आते हैं woqod के मोबाइल एप्लीकेशन में। दोस्तों, जो woqod का मोबाइल एप्लीकेशन है कुछ इस तरीके का दिखता है, जो भी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इसको आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन की मदद से आप रिचार्ज भी कर सकते हैं ऑनलाइन पेट्रोल के लिए। यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ fahes के बारे में, तो उसके लिए यहाँ पर लिखा है fahes, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको छः ऑप्शन आता है। यहाँ पर fahes के लिए जो टिप्स भी दिया गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखा देते हैं कतर में fahes के लिए कितना स्टेशन है, कौन-कौन से जगह पर fahes होता है। तो उसके लिए यहाँ पर fahes स्टेशन लिखा है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे तो इस एरिया में चार fahes सेंटर है, वकरा के पास में, एक वकीर के पास में, सनैया में और ये मेसमीर का है, ठीक है। एक देखेंगे तो ये एक इधर है और एक उमसलाल अली के पास में है, एक इधर है। टोटल fahes सेंटर कितना है? टोटल कतर में नौ fahes सेंटर है जहां से आप अपने गाड़ी का fahes करा सकते हैं इस्तेमारा लगाने के लिए। चलिए तीन जो fahes सेंटर है उस पर आपको अपॉइंटमेंट लेना ज़रूरी होता है।
तो अपॉइंटमेंट कैसे लेना है वह तरीका बताते हैं। इसके बाद दिखाएँगे आपको फास्ट के लिए आपको कैसे क्या करना होता है, वह भी इसी वीडियो में बताऊँगा। वीडियो लंबी होगी, आपको वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। तो चलिए आते हैं फिर से woqod के मोबाइल एप्लीकेशन में। अब हम फिर से अपॉइंटमेंट लेने के लिए woqod का मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद ये कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। इसके बाद आपको यहाँ पर fahes पे क्लिक करना है। fahes पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा, जहाँ पर आपको क्लिक करना है बुक व्हीकल। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने में कुछ इस तरह का ऑप्शन खुलता है, जहां पर कस्टमर टाइप में दो ग्रुप आता है। पहला तो इंडिविजुअल, दूसरा आता है कॉर्पोरेट। कॉर्पोरेट कंपनी वालों के लिए है। उसके नीचे कतर आईडी डालना होता है या तो कंपनी का आईडी डालना होगा। उसके बाद मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर आप अपना डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि मोबाइल पर एक ओटीपी आता है। उसके बाद वेरीफाई होने के बाद ही आपका अपॉइंटमेंट सक्सेसफुल होता है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आता है प्लेट टाइप। प्लेट टाइप में आपके गाड़ी किस कैटेगरी में आता है वो डालना है। उसके नीचे आता है कार प्लेट, आपके गाड़ी का क्या नंबर है वो डालना है। उसके नीचे देखेंगे तो आपका गाड़ी क्या ग्रुप में आता है, कार में आता है या तो क्या में आता है, वो आपको सेलेक्ट करना है। ये सब सेलेक्ट करने के बाद, ये सब भरने के बाद आपको क्या करना है, नीचे आपको प्रोसीड दिखेगा, आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आता है, ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। ओटीपी डालने के बाद आपको कंफर्म कर देना है। तो चलिए हम ओटीपी के लिए थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं, कुछ ही मिनटों में ओटीपी आपके मोबाइल पर आ जाएगा। ठीक है, ओटीपी डालने के बाद आपको कंफर्म करना है। ओटीपी आ चुका है, यहाँ पर हम पेस्ट कर लेते हैं और कंफर्म कर देते हैं। कंफर्म करने के बाद आपके सामने में एक नया पेज खुलेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको स्टेशन सेलेक्ट करना है, आप कौन से जगह पर आप अपने गाड़ी का fahes कराना चाहते हैं। जैसे ही आप स्टेशन पे क्लिक करेंगे आपके सामने में तीन fahes सेंटर आएगा, जिसमें से वादी अलबनात और मिसमीर अलवकरा। तो आपको जहाँ पे भी कराना हो उस पर आपको क्लिक करना है। हम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे मिसमीर। जैसे ही आप मिसमीर में क्लिक करेंगे, जो नीचे कैलेंडर है वो आपको हाईलाइट हो जाएगा। तो यहाँ पर डेट दिखाने लगेगा। तो आप किस डेट में लेना चाहते हैं उस डेट पे क्लिक करके नीचे आपको टाइम आता है, फिर आपको टाइम सेलेक्ट कर लेना है किस टाइम में आप जाना चाहते हैं fahes कराने के लिए। अभी जो टाइमिंग चल रहा है रमज़ान के मौके से साढ़े तीन बजे तक लास्ट टाइम है। रमज़ान ख़त्म होने के बाद सुबह के छः बजे से लेकर के शाम के छः बजे तक रहता है। यहाँ पर आपको टाइम शो करेगा जब आप अपॉइंटमेंट लेंगे तो। इसके बाद जो भी आप टाइम सेलेक्ट करेंगे उस पर क्लिक करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर तीन ऑप्शन आता है, कंफर्म एंड एग्जिट। इसके बाद अगर मॉडिफाई करना चाहते हैं, कुछ चेंजिंग करना चाहते हैं तो ग्रीन कलर पे क्लिक करना है। अगर आप ऑनलाइन पे करना चाहते हैं तो नीचे लिखा है उस पर आपको कंफर्म एंड पे ऑनलाइन इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, confirm and exit. Confirm exit पे क्लिक करने के बाद हमारा बुकिंग कंफर्म हो जाएगा। हमारे मोबाइल पर एक मैसेज आ जाएगा।
कुछ।
कुछ ही मिनटों में आपके मोबाइल पर मैसेज आ जाएगा। अगर आप इन तीन fahes सेंटर पे जाना चाहते हैं तो जो मैसेज है आपको वहां पर सिक्योरिटी गार्ड को दिखाना होगा। अब आप fahes कराने के लिए जा सकते हैं। fahes कराने के लिए जाने से पहले आपको क्या-क्या चीज़ लेके जाना चाहिए, तो आपके गाड़ी का जो इस्तेमारा है वह आपको लेके जाना होगा। दूसरे नंबर पे आपके पास में बैंक कार्ड होना चाहिए जिसके अंदर कम से कम डेढ़ सौ रियाल होने चाहिए। अगर आपके गाड़ी का वज़न तीन हज़ार से कम है तो 150 रियाल आपके बैंक में होने चाहिए। अगर आपके पास में बैंक अकाउंट नहीं है तो जवाज़ात में एक कार्ड मिलता है, उस कार्ड के लिए आपको 20 रियाल देने होंगे। उसके बाद आपको डेढ़ सौ रियाल उस कार्ड के अंदर डालना होगा। उसके बाद आप fahes सेंटर पर जा कर के fahes करा सकते हैं। fahes सेंटर पर जाने के लिए आपको क्या करना होगा, वहाँ पर सिक्योरिटी होता है। उसके बाद आप अंदर जाते हैं। अंदर जाने के बाद आप एक छोटा सा घर मिलेगा आपको, गाड़ी में ही रह करके इस्तेमारा और कार्ड दे करके मोबाइल नंबर बता करके आपको वहाँ से पर्ची ले लेना है। वहीं पर आपसे 150 रियाल आपके कार्ड से काट लिया जाता है। उसके बाद आपको इंतज़ार करना है आपके गाड़ी का नंबर कब आता है। जब fahes हो जाएगा उसके कुछ ही मिनटों में आपके मोबाइल पर मैसेज आ जाएगा आपका गाड़ी फेल है या पास है। अगर आपका गाड़ी फेल हो जाता है तो आपको एक लिंक मिलता है, उस पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं आपके गाड़ी के अंदर क्या प्रॉब्लम है। उसको फिर आप सही करा करके एक महीने के अंदर में दोबारा से आप अपने गाड़ी का fahes करा सकते हैं। उसके लिए आपको एक भी रियाल नहीं देने होंगे। जो पहले आपसे 150 रियाल लिया है उसी से आपका काम हो जाएगा। अगर आपका गाड़ी पास हो जाता है फिर आपको इंश्योरेंस बनाना है। इंश्योरेंस बनाने के बाद आपको इस्तेमारा लगाना है। इस्तेमारा आप मितरास टू एप्लीकेशन के ज़रिए से भी लगा सकते हैं या तो नज़दीकी जो मुरूर हो वहाँ पे जा सकते हैं। जो ट्रैफिक का डिपार्टमेंट है वहाँ पे जा कर के आप इस्तेमारा ले सकते हैं। इस्तेमारा लेने के लिए आपको हंड्रेड रियाल आपको लगेगा। अगर मितरास टू से लगाते हैं तो आपको बीस रियाल एक्स्ट्रा लगेगा। आपको हंड्रेड रियाल जो कार्ड है उस कार्ड से ही कटाना होगा, कहीं पर कैश काम नहीं होता है, पूरा काम आपको कार्ड के ज़रिए से ही होता है। तो दोस्तों आज की थी ये वीडियो। अगर वीडियो समझ में आए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, तमाम ड्राइवर भाइयों तक इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं हम किसी और वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का तहे दिल से शुक्रिया।